Instagram photography page, बहुत सारे लोगों का जो है Instagram पे फोटोग्राफी का पेज होता है जहाँ पे वो डिफरेंट काइंड ऑफ फोटोज़ को जो है अपने पेजेस पे Share करते हैं एंड वहाँ से वो ग्रो करने का ट्राई करते हैं, बट वो एग्जैक्ट एंड बेस्ट मेथड नहीं जानते कि किस तरीके से Instagram पेज को ग्रो किया जाता है। सो, अगर आपके पास भी Instagram का अपना एक photography page है जहाँ पर आप फोटो Share करते हो, तो इस इस वीडियो को कंप्लीट देखना, मैं कंप्लीट स्ट्रेटजी माइंड मैप के थ्रू आपको समझाने वाला हूँ किस तरीके से एक Instagram पे photography page को जो है वो ग्रो किया जाता है। So hey everyone, this is Vikas Roy and welcome to the video. अगर अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है, Subscribe कर लेना। हम इस चैनल के ऊपर डिजिटल मार्केटिंग, Instagram growth, किस तरीके से Facebook एड्स को रन किया जाता है, उसके साथ साथ यूट्यूब के ऊपर बात करते हैं। एंड इसके अलावा एक हटके टॉपिक जिसके ऊपर बहुत जो है क्रूशियल है आप सबके इन्वेस्टमेंट का, हम जो है क्रिप्टो न्यूज़ को भी लेकर आते हैं रेगुलर बेसिस पे। सो चैनल को Subscribe कर लेना, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर देना एंड इस वीडियो को आप Share कर सकते हो अपने Instagram स्टोरी के अंदर एंड मुझे टैग कर सकते हो। मैं अब अगले अपने Instagram प्रोफाइल ऑडिट के अंदर आप सबको जो है ऑडिट देने वाला हूँ। सो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को लाइक करते हुए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे एंड देखते हैं कि किस तरीके से आप अपने एक Instagram पे photography page को जो है वो ग्रो कर सकते हो, चाहे वो पेज आपका हो या आपके क्लाइंट का।
सो ये है कंप्लीट माइंड मैप एंड इसके थ्रू ही आज हम समझेंगे कि किस तरीके से एक photography page को Instagram पे ग्रो किया जाता है। जैसे कि आप में से मैक्सिमम लोग जो photography page स्टार्ट कर चुके हो, स्टार्ट करने वाले हो। सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट चीज़ से। कंप्लीट एक एक स्टेप्स को पूरा देखना, कंप्लीट वीडियो को देखना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट से। फर्स्ट जो चीज़ है वो डिफाइन योर नीश। अब यहाँ पे आप में से बहुत सारे लोगों के माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि नीश तो हम ऑलरेडी डिसाइड कर चुके हैं फोटोग्राफी, बट ये बात हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं है। फोटोग्राफी कोई नीश नहीं है, फोटोग्राफी एक्चुअल एक्चुअली एक इंडस्ट्री है। एंड जब हम बात करते हैं नीश की तो वहाँ पे हम एक्चुअली में बात करते हैं नैरो नीश की। तो नीश के लिए जैसा फोटोग्राफी का नीश है उसे वो चूज़ करते हो, तो जैसा मैंने बोला कि वो कोई नीश नहीं है, वो एक इंडस्ट्री है। तो हमें नीश डिसाइड करनी है बेसिकली है नीश आप क्या क्या चूज़ कर सकते हो। पर्टिकुलरली आप एक सब्जेक्ट के ऊपर नीश चूज़ कर सकते हो या फिर जो आपके स्टाइल ऑफ फोटोग्राफी है उसके बेसिस पे जो आप अपनी नीश को डिसाइड कर सकते हो। बिकॉज जब आप अपना पेज स्टार्ट कर रहे हो तो वहाँ पे आप एक चीज़ ये कर सकते हो कि यार आप एक तरीके के स्टाइल्स के ही फ़ोटोज़ को जो है वो Share करो, या फिर पर्टिकुलर कोई सब्जेक्ट लो उसके ऊपर अपने फ़ोटोज़ को Share करो। एग्जाम्पल के लिए अगर आपका फोटोग्राफी का पेज है तो आप या तो फूड की फ़ोटो Share करो, ट्रैवल, फैशन, स्पोर्ट्स, इनसे रिलेटेड फ़ोटोग्राफ्स को आप Share कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ स्टाइल्स की तो आप ये कर सकते हो black and white images maximum time share करोगे, सिनेमैटिक करोगे, मिनिमलिस्टिक जो इमेजेस होती है उनको Share करोगे। तो ये नीश जो है वो ज़्यादा बेटर है बिकॉज ये हेल्प करेगा आपको एक ब्रांड बनने में, एक ब्रांड बिल्ड करने में। बिकॉज होता यह है कि जब आप इस तरीके की चीज़ों को Share करना स्टार्ट करते हो तो वहाँ पे आपका एक ब्रांड बनता है कि ये पर्सन जो है या तो ब्लैक एंड वाइट फ़ोटोज़ में बहुत अच्छा अगर किसी को ब्लैक एंड वाइट फ़ोटो चाहिए तो वो आपसे कांटेक्ट करेगा, किसी को सिनेमैटिक चाहिए तो वो सिनेमैटिक के लिए आपसे कांटेक्ट कर सकता है, किसी को मिनिमलिस्टिक चाहिए तो मिनिमलिस्टिक के लिए आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कोई इमेज जो है फैशन के ज़्यादा देखने में इंटरेस्टेड है तो इस तरीके के पेजेस को फॉलो कर सकता है। तो इस तरीके से आपको अपनी नीश को नैरो डाउन करना है, नीश को जो है बेसिकली समझना है। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ आती है Share ओनली बेस्ट। और ये चीज़ मैं सिर्फ फोटोग्राफी के लिए नहीं कहता, ये मैं हर एक नीश के लिए कहता हूँ। अगर आप अपने पेज को ग्रो करना चाहते हो तो बेसिकली हमेशा वो इमेजेज Share करो जो बेस्ट हो। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि हर इमेज बेस्ट नहीं होती, कोई ना कहीं ना कहीं किसी ना किसी इमेज में प्रॉब्लम होती है, बट स्टिल अपनी तरफ से जो भी आपको लगे कि हाँ ये परफेक्ट है, अगर ये मैं किसी क्लाइंट को शो करूँगा, किसी पर्सन को शो करूँगा तो उसे वो अच्छा लगेगा, तो उस चीज़ को आप Share करो। और ये एक मेरी लाइन जो है हमेशा याद करके रखो कि अपने Instagram प्रोफाइल को जब पोर्टफोलियो ट्रीट करो। एंड जैसा कि हम जानते हैं कि पोर्टफोलियो के अंदर हम ऐसे ही कुछ भी ऐड नहीं करते, हम अपना हमेशा बेस्ट वर्क ऐड करते हैं। तो Instagram के अंदर भी हमेशा अपना बेस्ट वर्क ऐड करो, बिकॉज मैक्सिमम टाइम क्या होता है ना कि लोग आपके नौ पोस्ट को देखते हैं, जो आपके रिसेंट के नौ पोस्ट हैं उसके बेसिस पे डिसाइड करते हैं कि वो आपको फॉलो करेंगे या नहीं करेंगे। सो, उसके लिए जो है आपको ये देख कर चलना है एंड उसके बेसिस पे ही आपको काम करना है कि हमेशा बेस्ट इमेजेस Share करो, क्योंकि अगर लोग रिसेंट की नाइन पोस्ट को देख के डिसीजंस लेते हैं तो आपका हमेशा हर एक पोस्ट जो है वो बेस्ट पोस्ट होना चाहिए। अब एक रूल जो एटी ट्वेंटी रूल जो फीड के लिए मैक्सिमम टाइम फॉलो करना चाहिए अगर आप ग्रो करना चाहते हो अपने Instagram प्रोफाइल को, चाहते हो कि आपकी प्रोफाइल अच्छी दिखे एंड आपकी प्रोफाइल भी ग्रो हो, साथ ही साथ जो है आप अपने एक पर्सनल ब्रांड भी बिल्ड करो, तो उसके लिए बेसिकली आपको इस एटी ट्वेंटी रूल को फॉलो करना चाहिए। एंड मैं क्विक बताऊंगा, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, बिकॉज जब लॉन्ग वीडियो हो जाते तो आप में से बहुत सारे लोग देखते नहीं हो, तो एक एक स्टेप्स को फटाफट देख लो, देन इस वीडियो को रैप अप कर देना, लाइक कर देना, Share कर देना एंड चैनल को Subscribe भी कर ही देना यार, ताकि और अच्छी वीडियोज़ जो है आप देख पाओ। देखो बेसिकली आपको एटी ट्वेंटी को फोकस करना है, इस इसको प्रॉपरली फॉलो करना है, मेंटेन करना है एंड एटी परसेंट आपको बेसिकली वो Share करने हैं जो आपके फोटोग्राफी से रिलेट करता हो, आपके वर्क से रिलेट करता हो, एंड जो ट्वेंटी परसेंट Share करोगे वो अपने बारे में Share करोगे, बिकॉज आपको अपना पर्सनल टच आपकी फीड में होना चाहिए। बिकॉज देखो कोई एक सिंपल पेज को फॉलो करने में इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखेगा इस टाइम पे। अगर एक साल दो साल पहले की बात करता मैं तो ठीक है यार, आप डाल दो, ग्रो हो जाओगे, एल्गोरिदम आपको Support कर देगा। बट अब मैक्सिमम टाइम जो लोग जो डिसीजन लेते हैं वो देखते हैं कि हाँ इस पर इस पेज के पीछे जो है वो बेसिकली वर्क कौन कर रहा है, किस तरीके का पर्सन है। सो, आपको ये फोकस करना है कि एटी परसेंट आपको अपने वर्क से रिलेटेड कंटेंट को Share करना है एंड ट्वेंटी परसेंट आपको Share करना है अपने बारे में, अपनी इमेजेस Share कर सकते हो, अपनी स्टोरी Share कर सकते हो। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ आती है वो आती है क्वालिटी ओवर क्वांटिटी। देखो मैं मैक्सिमम टाइम कहता हूँ कि अगर आपकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है और क्वालिटी धीरे धीरे टाइम लेती है ठीक होने में, बट स्टिल आप जो है क्वांटिटी पे फोकस कर सकते हो एंड इसका यूज़ करके अपने प्रोफाइल को ग्रो कर सकते हो। बट जब हम बात करते हैं फोटोग्राफी की ना, तो वहाँ पे अगर आपको प्रीमियम फॉलोअर्स चाहिए, मतलब अच्छे फॉलोअर्स चाहिए, क्वालिटी फॉलोअर्स चाहिए, तो आपको थोड़ा सा क्वालिटी पे तो यार देखो फोकस करना पड़ेगा। Because अगर आप क्वालिटी पे फोकस नहीं करोगे तो आपको ग्रो करने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज आने वाली है। सो ट्राई करो यार कि क्वालिटीज़ Share करो, रेलेवेंट इमेजेस हो हमेशा जो भी आप Share करते हो, ताकि आप बहुत ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव रिस्पॉन्स को ले पाओ, ज़्यादा कमेंट्स ले पाओ। एंड एक अपना पोस्टिंग का पैटर्न बनाओ जिसके अकॉर्डिंग आप पोस्ट करो। जैसे मैं अभी अगर पोस्ट Share करता हूँ तो मैं मैक्सिमम टाइम ये ट्राई करता हूँ कि तीन रील्स एंड एक फीड पोस्ट Share करूँ इस तरीके से, ताकि मेरा जो फीड है वो मेंटेन रहे, क्लाइंट के लिए, क्लाइंट को भी अच्छा लगे और जो नॉर्मल कंटेंट कंज्यूमर है उसको भी अच्छा लगे। तो उस चीज़ पे आपको ध्यान देना चाहिए एंड उसके ऊपर आपको काम करना चाहिए कि आप एक प्रॉपर पैटर्न को फॉलो करो एंड उसके अकॉर्डिंग जो है वो काम करो। उसके बाद आता है कैप्शन गेम। अब कई बार हमने देखा है फोटोग्राफी के पेजेस पे वो क्या होता है कि वो सिंपल एक इमेज लगाते हैं, हैशटैग डालते हैं, that's it, या ज़्यादा से ज़्यादा वो एक कोट लिख देंगे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं डालते। तो यार फोटोग्राफी का पेज इस तरीके से ग्रो नहीं होने वाला है। अगर आपको अपने फोटोग्राफी का पेज ग्रो करना है तो कैप्शन के अंदर मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन दो एंड आप क्या क्या दे सकते हो कैप्शन के अंदर। मैं इसके ऊपर ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना सकता हूँ, बना चुका हूँ कि कैप्शन किस तरीके से लिखना है, बट यहाँ पे मैं आपको शॉर्ट में बताता हूँ। कैप्शन स्टार्ट होता है एक हेडलाइन से, एक स्टोरी आपको Share करनी है उस इमेज के बिहाइंड में कि आपने वो इमेज कैसे क्लिक करी, क्या किया, क्यों क्लिक करी, क्या रीज़न था। उसके बाद कॉन्फ़िगरेशन आपको बतानी है आपकी शूट के, आपने जो इमेज Share करी है उसके पीछे का क्या मतलब जो कॉन्फ़िगरेशन थी आप, अगर आप कैमरे से शूट कर रहे हो, आप अगर मोबाइल से शूट कर रहे हो तो क्या कॉन्फ़िगरेशन फॉलो करी। एंड इस कॉन्फ़िगरेशन के लिए आप बेसिकली क्या कर सकते हो, आप अपना कैराउजल्स भी एक क्रिएट कर सकते हो कि फर्स्ट स्लाइड पे आपने इमेज दिखाई, उसके बाद बाकी सारे स्लाइड्स पे आप कॉन्फ़िगरेशन दिखा रहे हो जो आप यूज़ कर रहे हो इस इमेज को शूट करने के लिए। एंड में कॉल टू एक्शन आपको डालना है कि आप लोगों को करना है क्या इस इमेज के साथ, उनको इसको Share करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है, कोई क्वेश्चन है आपका वो पूछने हैं वो करना है, या एंड उसके बाद एंड में आपको डालना है हैशटैग्स। अब हैशटैग्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैं वीडियोज़ ऑलरेडी बना चुका हूँ, बहुत डेडिकेटेड वीडियो, मतलब एक एक घंटे की वीडियो जो है हैशटैग से रिलेटेड Share कर चुका हूँ। आई बटन में लिंक दे दूंगा हैशटैग से रिलेटेड, आप उसको चेकआउट कर लेना, या फिर चैनल में भी सर्च करोगे हैशटैग तो आपको बहुत सारी वीडियोज मिल जाएगी। बहुत सारी चीज़ें मैंने क्रिएट करी हुई है।
तो उसको आप चेकआउट कर सकते हो। तो ये आपको कंप्लीट कैप्शन के ऊपर जो है काम करना है, थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा देखो और कैप्शन के लिए, बिकॉज स्टोरी लिखना एंड कॉन्फ़िगरेशन को शेयर करना थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है। बट ये अगर आपको एक क्वालिटी पेज ग्रो करना है, उस पेज से अर्निंग करनी है, कुछ क्लाइंट्स लेने हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको जो है करनी पड़ेगी। उन उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ आती है वो आती है Instagram हब मेथड। अब आप में से बहुत सारे Instagram लोगों को जो है Instagram हब मेथड के बारे में नहीं पता होगा। तो इसको बेसिकली क्या होता है, अगर आप मुझे फॉलो करते हो काफ़ी टाइम से, तो कई बार क्या होता है कि हम स्टोरी के अंदर वो शाउट आउट देते हैं लोगों को और शेयर करते हैं उन पेजेस जो बड़े पेजेस हैं जो हमारे कंटेंट को अपने पेजेस पे शेयर कर रहे हैं। बेसिकली ये होता ही है कि ये दूसरे लोग हैं जो आपके कंटेंट को लेकर अपने पेजेस पे शेयर करते हैं एंड आपको एक एक्सपोजर मिलता है, बिकॉज उनके पास नंबर ऑफ फॉलोअर्स ज़्यादा है, एंगेजमेंट ज़्यादा है, सारी बहुत सारे लोग उनके प्रोफाइल को फॉलो करते हैं और वहाँ पे मल्टीपल टाइप्स ऑफ कंटेंट मिल जाता है, तो वो चीज़ होती है। तो आपको क्या करना है कि ऐसे ही जो पेजेज है उनको फाइंड करना है जो आपके जैसे इमेजेस को शेयर कर रहे हैं अपने प्रोफाइल पे एंड आपको एक शॉर्ट आउट दे रहे हैं। उनके साथ बेसिकली कांटेक्ट करो, उनको प्रपोज करो कि आपकी एक प्रोफाइल है, आप क्वालिटी जो इमेजेज है वो शेयर कर रहे हो। बट ये देखो Instagram हम मेथड के लिए ना आपको क्वालिटी पे बहुत फोकस करना पड़ेगा, बिकॉज ये पेजेज जो हैं सिर्फ ऐसे ही कोई भी कंटेंट उठा के नहीं डाल देते। हाँ पेड है तो वो अलग बात है, बट अगर फ्री ऑफ कॉस्ट में चाहते हो तो आपको क्वालिटी पे बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत पड़ेगी। एंड क्वालिटी अगर आप दे रहे हो तो आपको चांसेस है कि ये पेजेस जो है आपको शेयर कर देंगे। एंड उसके बाद आप उनसे बात करो सिंपली कि क्या वो आपके पेज को, आपके पेज के इमेज इमेजेस को, पोस्ट को अपने प्रोफाइल पे शेयर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, शेयर करके आपको टैग कर सकते हैं या नहीं कर सकते। अगर आप ये करने में सक्सेसफुल हो जाते हो तो बेसिकली आपका पेज जो है बहुत तेज़ी से ग्रो होगा। एंड मैं जानता हूँ यार, देखो Instagram हब मेथड ईजी नहीं है, ये as a type of sales है, तो इसको आपको माइंड में रख के चलना है। अगर ये आपको करना है तो ये देखो कॉन्टैक्ट तो आपको करना पड़ेगा। तो ये कंप्लीट मेथड था जिसके थ्रू आप अपने Instagram के photography page को जो है ग्रो कर सकते हो। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेटिव लगा हो। एंड इन्फॉर्मेटिव लगा तो अभी इस स्लाइड का जो है स्क्रीनशॉट लो, अपने Instagram पे शेयर करो, मुझे टैग करो। एंड मैं कोशिश करूंगा जितने भी लोग इस टाइम पे टैग करेंगे मुझे, उन सबको अपने नेक्स्ट प्रोफाइल ऑडिट में free of cost profile audit देने वाला हूँ। हालांकि मैं सबको फ्री देता हूँ, बट जैसे आप टैग करोगे सबको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा एंड उसी को मिलेगा जो टैग करेंगे। तो अभी स्क्रीनशॉट लेके शेयर कर सकते हो, मुझे टैग कर सकते हो।
Thank you everyone for watching this complete video. अगर वीडियो के अंदर बहुत इन्फॉर्मेशन जो है आपको मिली हो तो वीडियो कमेंट सेक्शन में आप मुझे जो है वो बता सकते हो। उसके अलावा अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए good bye and take care.